Hello everyone, मैं रावल सिंगे आप सभी का स्वागत करता हूँ Step Up Academy में where you can learn today and lead tomorrow. तो आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं What is Democracy and Why Democracy Class 9th का Civics का 1st chapter है और इसको हम आपके exam के purpose से one shot में cover करेंगे एक वीडियो में बहुत कम टाइम में पूरा chapter अच्छे से cover करेंगे तो What is Democracy and Why Democracy ये दो portions हैं सबसे पहले हम देखेंगे democracy होती क्या है मतलब उसकी definition और उस definition को समझने के लिए बहतर तरीके से समझने के लिए उसकी जो features होने चाहिए उन features के बारे में हम पढ़ेंगे इसके बाद हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि democracy की जरूरत क्यों है तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि democracy होती क्या है तो पहला question क्या है What is democracy? Democracy एक form of government है क्या है एक form of government? ठीक है? democracy के लावा और भी बहुत सारे form of government होते हैं जैसे की dictatorship, monarchy, military rule ऐसे कई सारे different form of government होते हैं लेकिन हम बात कर रहे हैं democracy की तो ये किस तरीके का form of government है? ये एक ऐसी government है जहाँ पर rulers कौन elect करता है? वहाँ के लोग है ना तो democracy is a form of government in which rulers कौन? rulers, ध्यान से समझेगा इसको rulers are elected by the people तो ये एक ऐसी definition मिल गए अपन को जिससे की हम एक democratic और non-democratic country में difference कर पाते हैं मतलब ऐसी country जो clearly non-democratic है उससे हम democracy को अलग कर पाते हैं इससे ठीक है? लेकिन इस definition से हमें कई बार समस्या क्या होती है कि कुछ ऐसी countries हैं जो actually में democratic नहीं है लेकिन ये simple definition के इसाब से हम देखेंगे तो हमें ऐसा लगता है कि वो democratic है तो इस definition को और detail में समझने की ज़रूरत है इस चीज़ को हम एक image के थूरू समझते है ये जो image है ये Iraq में जो elections हुए थे with the presence of USA and other powerful countries वहां की image है जिसमें हमें दिख रहे है कि ये जो army है वो democracy लेकर आ रही है लेकिन democracy में दो को M कैसा दिख रहा है हमको mcdonald's वाला है ना मतलब कि इससे हम क्या समझ रहे है कि वहां पर जो elections हो रहे हैं वो free and fair नहीं है वहां पर जो US और other powerful countries हैं का influence है और वो इसलिए वहां democracy ला रहे हैं ताकि इन countries में जो MNCs हैं वो यहां पर enter हो सकें ठीक तो यहां पर देखने से तो लग रहा है कि यहां democracy आ रही है लेकिन क्या actually में democracy है इसी चीज़ को समझने के लिए हमने जो definition पड़ी democracy is a form of government in which rulers are elected by people इसको हमें बहुत detail में समझने की जरुवत है अब हमें क्या समझना है इसमें इस democracy की definition में हमें यह समझना है यह form of government का मतलब क्या है rulers, elected or people इन चार words को हमें बहुत अच्छे से समझना है सबसे पहले हम समझते हैं यह rulers rulers word की अधि हम बात करें तो rulers कौन होंगे elected होंगे की elected नहीं होंगे तो दोनों टाइप के rulers होते हैं हम जानते हैं non-elected rulers कौन से होते हैं जो हमारे government officers हैं तो हमें यह देखना है कि कौन से offices जो हैं elected rulers hold करेंगे और कौन से offices जो हैं non-elected rulers hold करेंगे मतलब decision making की बात कर रहा है rulers हैं, मतलब वो decision ले रहे हैं, ठीक है, तो पहला ये word clear हो गया भाई, हमें क्या check करना है, कि एक democracy में कैसे rulers होने चाहिए, elected, non-elected, both, और उनकी responsibilities क्या होंगी, वो क्या decision ले सकते हैं, दूसरी चीज हमें क्या देखना है, elections, कि एक democratic elections के लिए कौन-कौन सी conditions fulfill होनी चाहिए, है न, कौन-कौन सी conditions fulfill होंगी, तो एक democratic election कहलाएगा, तीसरी चीज, people, people का मतलब क्या, यहाँ पर दो तरीके के लोग होंगे, एक वो जो rulers की तरह elect किये जाएंगे, और एक वो जो rulers को elect करेंगे, है न, तो थर्ड चीज हमें यही सीखनी है, कि who can elect the rulers, और get elected as rulers, ठीक है, और finally समझना है, किस तरीके की form of government को हम democracy कहेंगे, क्या एक बार जब हमने अपने rulers select कर लिए, तो क्या वो कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई, एक बार elect कर दिया, यदि वो अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते होते हैं, तो फिर तो भाई, यह democracy कहीं से नहीं रह गई न, तो दिमोकरसी में क्या elected rulers कुछ भ देखते हैं features of democracy. सबसे पहले हमने rulers की बात की थी, तो पहला हमारा feature क्या हो जाएगा? Major decisions by elected leaders. यदि जिनको हमने elect किया है, वो final decisions ले रहे हैं, तो फिर वो country democracy है, otherwise नहीं. ठीक है? अब इसको समझने के लिए हम example लेते हैं, पाकिस्तान का. पाकिस्तान में, 1999 में जनरल परवेज मुशरफ ने एक military cope किया, यानि कि वहाँ पर जो elected government थी, उसको हटाया, और खुद country के ruler बन गया, और उनका जो title था उस समय था, वो था chief executive. ठीक है? बाद में इनों ने अपना designation change किया, chief executive से क्या बन गया country के? प्रेसिडेंट. और इनोंने 2002 में एक referendum conduct करवाया, और ये referendum क्या होता है भाई? referendum का मतनब है एक direct vote. इसमें लोगों के पास कोई persons की choice नहीं है, ऐसा नहीं है कि जनरल परवेज मुशरफ ruler होंगे, या कोई और ruler होगा. यहाँ पर बस लोगों के पास एक choice है, हाँ और ना में जवाब देना. तो एक direct vote होता ह है, जिसमें लोगों को हाँ और ना में जवाब देना है, है ना? तो क्या होता है referendum में? 2002 में जो referendum हुआ, इसमें ये directly पूछा गया that general परवेज मुशरफ should remain the president of Pakistan or not. और इस referendum का answer क्या था? येस. लेकिन बहुत से लोगों का ये कहना है कि ये जो elections, sorry, ये जो referendum हुआ है, ये referendum मे cheating हुई है. कौन-कौन कह रहा है भाई ये साफ? बहुत सारे लोग है, human rights organization है, पाकिस्तानी media है, जो democracy में activist होते हैं, वो हैं, ये सब क्या कह रहे हैं? कि mal practices हुई है और fraud हुआ है, ना? Mal practices मतलब cheating. ठीक है? इन सभी का ये कहना था कि ये जो elections हुए है, इन elections में mal practices हुई है, fraud हु तो president बने रहेंगे, उनको पांस साल का extension मिल गया. अब जनरल परवेश मशरव कब तक रहेंगे, प्रेसिडेंट? 2007 तक जनरल परवेश मशरव प्रेसिडेंट रहेंगे. अब जब ये referendum हो गया है, तो इन्हों ने एक legal framework order पास किया, legal framework order. इस legal framework order में इन्हों ने पाकिस्तान क constitution में कुछ changes किये. कैसे changes किये? दो main changes किये. सबसे पहला change क्या किया इन्हों ने? कि president जो है, वो national और provincial level पर जो assemblies है, उनको dismiss कर सकता है. can dismiss the national and provincial assemblies. किसी democracy में ऐसा हो सकता है क्या? कि एक elected leader अपनी मर्जी से वहाँ पर जो elected government है, उसको हटा सके. लेकिन यहां हो सकता है? कैसे हो सकता है? ये legal framework order के थिरू इन्हों ने पाकिस्तान के constitution को amend किया. और इससे परवेश में शरव को ये power मिल गई कि वो national और provincial assemblies को dismiss कर सकते हैं, जब भी वो चाहें तब कर सकते हैं. ठीक. दूसरा क्या change किया? कि जो civilian government firm होगी, यहने prime minister बनेगा, council of minister बनेगी, ये civilian government होगी, इस civilian government के work को कौन सुपरवाइस करेगा? National Security Council. National Security Council. और अब जब नाम से समझ में आ रहा है, National Security Council है, तो security में definitely military officers जो है, वो dominating होगे. ठीक. और इतने सारे changes करने के बाद पाकिस्तान में elections conduct करवाए गए, free and fair elections हुए, elections में कोई cheating नहीं हुई. एक prime minister बना, council of minister बनी, याने की government form हुई, लेकिन क्या वो actually में rulers हैं? क्यों भाई? rulers नहीं हैं. क्यों नहीं हैं? इसलिए नहीं हैं, क्योंकि final decision making power किस के पास है, जनरल परविश मुशरफ के पास है और National Security Council के पास है, याने की एक तरीके से देखा जाए तो पाकिस्तानी army rule कर रही थी पाकिस्तान में. है ना? तो क्या हम इसको democracy कह सकते हैं? बिलकुल नहीं कह सकते. क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि जिन लोगों को वहाँ के जनताने elect किया है, वो actually में rulers हैं ही नहीं. देखो तो यहां से feature मिल गया. अब हमें समझ में आ रहा है कि democracy की definition को और अच्छे से समझने की जरत क्यों थी? example, यहां पर भी elections हुए और इन elections में government elect हुई लेकिन जो लोग वहाँ पर elect किये गए हैं, जो लोग government में हैं, actually में वो rulers नहीं हैं, तो हम कह सकते हैं कि Pakistan जनरल परविश मुशरफ के time पर democracy नहीं था. ठीक है? अब कैसे समझें इसको? इस feature को हम एक language में frame करते हैं. है ना? क्या language बनती है? इना democracy, final decision making power must rest with those who are elected by people. है ना? तो यह हमें language याद रखना है भाई, यह आपको लिखना पड़ेगा feature. यदि आपको features of democracy पूछे जाते हैं, तो हमें चार features लिखने हैं और उसमें सबसे पहला feature हमको मिल गया, इना democracy, final decision making power must rest with those who are elected by people. ठीक है? यह याद रखना है हमको, यह main point है और यह हमारा example है जिसके थूँ हमने इस feature को समझा. ठीक, दूसरा feature पे आते हैं अपन, free and fair elections होना चाहिए. अब यह free and fair election कैसे हो? इसको समझने के लिए हम फिर से दो countries का example लेते हैं, जहाँ पर हम यह देखते हैं कि भाई, elections तो हो रहे हैं, लेकिन हम उनको free and fair नहीं कह सकते. तो सबसे पहले हम example लेते हैं, चाइना का. चाइना में elections होते हैं वहाँ की Parliament के लिए जिसे कहते हैं National People's Congress. हर 5 साल में election होते हैं यहाँ पर इस National People's Congress के लिए. और इसमें जो members elect होते हैं, वो फिर country के president को elect करते हैं. है ना? यह जो Parliament है, इसके पास क्या power है? अपॉइंट the president of the country. ठीक है? तो यह National People's Congress जो चाइना की Parliament है, इसमें लगभग 3,000 लोग होते हैं, 3,000 members होते हैं और इन 3,000 members में कुछ army से भी elect किये जाते हैं और बाकी चाइना के different parts से elect किये जाते हैं. ठीक है? तो यह 3,000 लोग मिलकर चाइना का president appoint करते हैं. ठीक. अब यह elections हुए लेकिन elections में खास बात क्या है? कि जो भी candidate election लड़ना चाहता है या जो भी party वहाँ पर election लड़ना चाहती है, पहले उसे communist party की permission लेनी होती है या approval लेना होता है. Chinese Communist Party. यदि इस party से approval के बिना election लड़ोगे तो लड़ी नहीं सकते. चाइए party हो, चाइए candidate हो. यदि आपको Chinese Communist Party से permission मिल गई है, तो ही election लड़ सकते हैं. तो देखो भई, यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है? लोगों के पास actually में कोई choice है क्या? हर बार Chinese Communist Party से permission लेनी है हर किसी को, तो वो permission कब देंगे? जब आप इनकी ideology को follow करोगे, communist ideology को follow करोगे, तब ही आपको permission मिलेगी, otherwise permission नहीं मिल तो यहाँ पर तो हम देख रहे हैं कि लोगों के पास choice ही नहीं है. ऐसा नहीं है कि parties नहीं है, parties हैं, यह जो procedure है, इसको follow करके कुछ parties वहाँ पर affiliation ले लेती हैं, जैसे कि अपने को यहाँ पर एक data मिला है, कि 2002-2003 में जो elections हुए थे चाइना में, वहाँ पर Communist Party of China के अलावा, आठ small parties थी, eight smaller parties थी, जिन्होंने elections में participate किया था, लेकिन कब जब इस party से affiliation मिल गया या approval मिल गया तब, तो यहाँ पर देखो parties तो हैं, दिख रहा है कि choice है, लेकिन real choice नहीं है ना लोगों के पास, क्योंकि हर बार कोई भी जीते, government किसकी form होगी, Chinese Communist Party की form होगी, है ना? दूसरा example हम लेते हैं, Mexico का, Mexico को independence मिली 1930 में, और independence के बाद से यहाँ हर 6 साल में elections कंड़क्ट करवाए जाते हैं, ठीके? और हर बार एक यही पार्टी वहाँ पर जीतती है, जिसका नाम है PRI, Institutional Revolutionary Party, और यह सिलसला कब से कब तक चला? 1930 से लेके 2000 तक, याने की लगबख 70 years हो गए, भाई, 70 सालों तक एक ही पार्टी एलेक्शन जीतती आ रही थी और वो थी PRI, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, क्योंकि यहाँ पर PRI भी कुछ dirty tricks यूज़ कर रही है, PRI क्या कर रही है कुछ, dirty tricks यूज़ कर रही है, elections जीतने के लिए, यहाँ पर देखो, यहाँ पर choice है लोगों को, यहाँ PRI से affiliation नहीं लेना है, चाइना जैसा system नहीं है, लेकिन यहाँ पर different तरीके से cheating हो र party की meetings attend नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर हो रहा है कि जितने भी government employees थे, उनको party की meeting attend करना compulsory था, ठीक, दूसरा teachers जो थे, government teachers, वो parents को force कर रहे हैं, कि आपको PRI को ही vote करना है, धमकी दे रहे हैं teachers, यह तो आप वोट आपको PRI को देना है, नहीं तो fail कर देंगे बच्चे को, करियर खराब कर देंगे आपके वच्चे का, तो वोट मजबूरी में parents किसको देंगे, PRI को देंगे, ठीक है, फिर media की बात करते हैं, media का क्या कर रही है, media जो है, वो भी PRI की अच्छाईयां बता रही है, other political parties की अच्छाईयों पर उनकर बिलकुल भी ध्यान नहीं है, लेकिन other political party नहीं कुछ भी किया, तो उनको criticize करने से नहीं चुकेंगे, तो जो media है, वो क्या कर रही है, ignore the activities of opposition political parties, except to criticize them, ठीक है, ये media का role हो गया, यहाँ पर भी हमें देख रहा है, गड़बल काम है, इसके बाद हम बात करते हैं, polling booths की, कई बार क्या करती है government की, अचानक से polling booths change कर देती है, decided है, कल सुबह यहाँ पर polling हो नहीं है, यह सारे लोग यहाँ polling booth पर आकर vote करेंगे, लेकिन उनको लगा किया यहाँ पर हार जाएंगे, यहाँ पर लोग हमें vote नहीं करेंगे, तो इस polling booth को वहाँ से कहीं और shift कर देंगे, ठीक, तो यह भी एक cheating हो गई, इसके पैसा भी खर्च करते हैं यह, है ना, तो large amount of money spend करते हैं, बहुत सारा पैसा खर्च कर रहे हैं यह election जीतने के लिए, इन सारे reasons से P.R.I. election जीत रही थी, अब यहाँ पर देगो चाइना जैसा system नहीं है, यहाँ पर हमें दिख रहा है कि political parties are free to contest elections, है ना, लेकिन समस्या क्या ह है, यहाँ पर एक समस्या यह है कि भाईया, यहाँ पर choice होने के बावजूद भी जीत नहीं सकता कोई और, क्योंकि जो party जो power में हैं, वो election जीतने के लिए dirty tricks यूज़ कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पर हमको दूसरा feature मिल जाता है democracy का, कि democracy में क्या होना चाहिए, elections must be free and fair and those who are currently in power, they have a fair chance of losing, है ना, तो those who are currently in power have a fair chance of losing, यह नहीं कि एक बार जीत गए तो जीत गए, अब हारेंगे ही नहीं, है ना, तो यहाँ से हमें democracy का दूसरा feature मिलता है, अब यहाँ से questions बन सकते हैं आपको, एक तो आपका feature वाला question common है, लेकिन चाइना और मेक्सिको में क्या चल र सकते हैं, अब चलते हम तीसरे feature की तरफ, one person, one vote, one value, मतलब कि हर एक व्यक्ति के पास एक vote हो, और हर एक के vote की value equal हो, ऐसा नहीं है कि एक के vote की value कुछ है, दूसरे की कुछ है, देखो, ऐसा कई जगा होता है, जैसे कि कुछ examples दिये हैं, साओधी अरेबिया का example दिया है, कि 2015 त नहीं थे, अभी भी कई countries ऐसी हैं, जहाँ पर लोगों के voting rights equal नहीं है, कुछ ऐसी हैं, जहाँ पर rules ऐसे बनाए गए हैं, कि जो वहाँ की ethnic group को belong नहीं करते हैं, उनको voting rights gain करना बड़ा मुश्किल होता है, जैसे कि Estonia का आपको example दिया हुआ है, Estonia Russia की एक neighboring country है, तो Estonia में citizenship rules ऐ जैसे बनाए गए हैं, कि वहाँ पर जो Russians रह रहे हैं, उन Russian minority के लोगों के लिए ये बहुत difficult होता है, कि वो right to vote gain कर सकें, ठीक है, clear है ये चीज़, तो एक Estonia का example हो गया, जहाँ पर हम देख रहे हैं, लोगों के vote की value equal नहीं है, मतलब vote gain ही नहीं कर पा रहे हैं, ऐसे citizenship law बना vote की value अलग-अलग है, फिजी में बहुत सारे Indians रहते हैं, Indians मतलब people of Indian origin, मतलब आप वहीं के citizens हैं, permanently रहते हैं, लेकर उनके forefathers यान उनके पूरवज, इंडिया से वहाँ गए थे, indentured labor की तरह, ठीक है, लेकिन वहाँ से lot कर नहीं आए, वहीं पर settle हो गए, अब फिजी में जो indigenous फिजी हैं, याने कि जो वहाँ के original inhabitants थे, उनके vote की value, Indian फिजी के vote की value से ज्यादा है, तो यहाँ भी हम देख रहे हैं, vote की value equal नहीं है, यहाँ से हमको इन तीनों examples को देखके हमको एक एक नया feature मिल जाता है, democracy का तीसरा feature मिल जाता है, कि in a democracy, all the citizens must have one vote and each vote must have one value, तो इना democracy, each adult citizen must have one vote and each vote must have one value, यह तीसरा feature हो गया, next, fourth feature पर हम आते हैं, यह चार features है democracy में होने चाहिए, यदि इन चार में से एक भी नहीं है तो democracy नहीं है, fourth feature क्या है, rule of law and respect for rights, मतलब की, सरकार भली हमें दिखता है, सरकार rule कर रही है, लेकिन actually में rule किसका है, law का, actually में सरकार rule नहीं कर रही है, कानून जो बनाए गए हैं, उन कानून के तहट, वो government rule कर रही है, मतलब actually rule किसका है, law का, और respect for rights, लोगों के rights के लिए respect होनी चाहिए, इसको समझने के लिए हम Zimbambay का example लेते हैं, जिनको 1980 में independence मिली, देखो कितना late independence मिली है, अब जैसे इंडिया में Congress एक political party है, जिसने independence के लिए struggle किया, वैसे ही Zimbambay में एक political party थी, ZANU PF, Zimbambay African National Union Patriotic Front, है न, ये एक political party थी, जिसने वहाँ पर freedom के लिए struggle किया, और इनके leader थे Robert Mugabe, ये काफी लंबे समय तक rule किया इन्होंने, 2017 तक, ठीक है, तो Robert Mugabe काफी famous leader थे, और इन्होंने freedom struggle में lead किया, और इनकी मेहनत के कारण, Zimbambay को freedom मिल गया, अब क्या हुआ, जिसने के लिए, उसके बाद यहाँ भी elections हुए, बट यहाँ पर भी elections में, Robert Mugabe ने कुछ unfair practices यूज करी, elections जीतने के लिए, और जीतने के बाद इन्होंने constitution में भी कुछ changes किये, क्योंकि यह changes, ताकि, वो अपने आपको less accountable बना सकें, अब less accountable का मतलब क्या है यहाँ पर भाई, accountability का मतलब होता है, जवाब दे ही, answerable होना, है ना, तो Robert Mugabe यह नहीं चाहा रहे थे, कि भाई, उनसे कोई question किया जाए, इसी लिए उन्होंने constitution में change करवाया, और constitution में ऐसे changes करवाया कि कोई इनसे questions ना पूछ सके, ठीक, इसके इलावा जो opposition political parties हुआ करती थी, इनके workers को harass किया जाता था, harassment मतलब है, परिशान किया जा रहा है उनको, और उनकी meetings disrupt की जा रही है, मतलब उनको मिलने ही नहीं दिया जा रहा कि वो कुछ opposition form कर सकें ठीक से, ठीक है, इसके इलावा, public protest, इनको भी ban कर दिया गया, कि कोई public protest नहीं हो सकता, demonstration नहीं हो सकता, तो इ these things were declared illegal, ठीक है, एंड एक ऐसा law बनाया गया, जो कि citizens के rights को criticize, citizens का जो rights होता है, president को criticize करने का, उसको भी ban कर देता है, तो अब यहाँ देखो, Robert Mugabe powerful होते चले जा रहे है, Robert Mugabe को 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 criticize नहीं कर सकता, कोई demonstrations नहीं हो सकते हैं, किसी भी तरीके का कोई public protest नहीं हो सकता है, है ना, television जो है, यहाँ पर भी media जो है, वो Robert Mugabe के साथ है, television और radio जो है, वो कौन control कर रहा है, government control कर रहा है, कुछ independent newspapers हैं, लेकिन जो लोग independently लिख रहे हैं, इनके हिसाब से नहीं लिख रहे हैं, उनको भी harassed किया जा रहा है, है ना, तो कुछ independent newspapers थे, लेकिन उनमें जो generalist थे, देव harassed, ठीक, यह सारी conditions हैं, यहाँ पर जिम्वामबे में, है ना, अब जिम्वामबे में देखो, एक चीज होती है कि judiciary भी है भाई, वो government के जो shortcomings होती है, उनको दूर करती है, या उसको government ने जो भी गलत काम किया, उसके लिए उसको रोकती है, या उसको सजा देती है, है ना, लेकिन, यहाँ पर जिम्वामबे में क्या हो रहा है, कि कुछ court के जो judgments हैं, उनको भी ignore कर दिया, मतलब, यहाँ पर हम यह देख रहे हैं, कि elections हो गए हैं, ruler select हो गए हैं, लेकिन अब वो मनमर्जी चला रहे हैं, क्या ऐसे democracy कहलाएगी, बिलकुल भी नहीं, इसका मतलब यह है कि जब हम democracy की बात करते हैं, तो सिर्फ elections कैसे हो रहे हैं, यह देखना जरूरी नहीं है, क्योंकि initially तो Robert Mugawai अपनी popularity के कारण जीते थे, लेकिन elections के पहले क्या condition है, और election के बाद क्या condition है, यह देखना भी जरूरी है, लोगों के पास कुछ rights होने चाहिए न, कि वो elections से पहले यह discuss कर सकें, कि हमारे लिए अच्छा ruler कौन होगा, meetings organize कर सकें, अपनी organizations बना सकें, associations बना सकें, है न, अपने views जो हैं, वो लोगों के सामने रख सकें, लेकिन यह कोई भी freedom यहाँ पर नहीं देख रहा है, उपर से court है, court के judgments जो हैं, उनको भी ignore कर दिया जा रहा है, मतलब कि लोगों के rights को protect करने के लिए भी कोई नहीं है, तो यहाँ से हमें अपनी democracy का fourth feature मिल जाता है, कि एक democratic government कैसी होती है, democratic government rules within the constitutional law and respect the citizens right, है न, तो fourth feature मिल गया, democratic government rules within the limits set by constitutional law and citizens right, तो government की limit क्या है, हमारे जो अधिकार हैं, वो सरकार की limitation है, ठीक है, तो यह चार features यदि हमें दिख रहे हैं, तो ही वो country democratic country है, सिर्फ elections conduct कर देने से कोई country democracy नहीं बन जाती, तो हमें यहाँ पर इतना समझ में आ गया भी कि एक democracy होती क्या है, लेकिन अगला question क्या है, democracy की जरूरत क्यों है, अब इसको समझने के लिए हमें democracy के बारे में और जानना होगा कि उसमें क्या अच्छा होता है, क्या बुरा होता है, देखो हर को इनके दो पहलू होते हैं, एक अच्छा है, एक बुरा है, ठीक है, तो वैसे ही democracy का भी है, तो पहले हम democracy के कुछ कमियां देखते हैं, उनकी shortcomings देखते हैं, arguments against democracy, कि क्या कमी है democracy में, यह कमि पहली चीज क्या है democracy में, leaders बदलते रहते हैं, अब leaders बदलते रहते हैं, तो उसके कारण क्या होता है, political instability, है न, तो पहला हमें feature, पहला argument against democracy क्या मिल गया, कि democracy में leaders keep changing and this leads to instability in political order, ठीक है, दूसरा क्या, कि democracy में जो leaders है, उनमें morality नहीं होती है, क्यों नहीं होती है, क्यों नहीं political competition है, और यह political competition किस चीज के लिए है, power gain करने के लिए है, है न, हर कोई power gain करना चाहता है, और वो power gain करने के लिए कोई भी method use करने के लिए तयार हो जाता है, वो corruption करते हैं, वो लोगों को मारते हैं, ढराते हैं, धमकाते हैं, सब कुछ करने को तयार हो जाते हैं, तो यह कह र in democracy, यह इसकी shortcoming है, बुराई है इसकी, कि election जीतने के लिए लोग बहुत कुछ गलत कर जाते हैं, एक और क्या बुराई है इसमें, बहुत जादा consultation होता है, बहुत सारे लोगों से discuss किया जाता है, तो यहाँ पर एक और चीज होती है, कि उससे decisions बहुत धीरे-धीरे होते हैं, डिले हो जाता है, तो यह एक और shortcoming है इसकी, कि बहुत सारे लोगों से consult करने के कारण डिले होते हैं, तो so many people have to be consulted in a democracy that leads to delay, ठीक, फिर कई बार यह भी कहते हैं कि जिनने हमने चुना हैं, उन्हें पता ही नहीं होता है कि लोगों की problems क्या हैं और उनको कैसे सुल जाना हैं और इसके करन वो गलत निर्नाए लेते हैं, bad decisions लेते हैं, तो यह जो leaders हैं, leaders do not know what is best interest of the people, so क्या होता है, this leads to bad decisions, और एक और shortcoming क्या है, लोगों कोई नहीं पता होता है कई बार कुछ चीज हैं, है न, तो क्या नहीं पता, ordinary people don't know what is good for them, हमारे लिए अच्छा क्या है, यह हम ही नहीं जानते हैं, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग illiterate होते हैं, बहुत सीधे साधे होते हैं, वो इन चीज़ों में पढ़ते नहीं है, तो उनको पता ही नहीं रहे था कि what is good for them, और इसलिए कहते हैं, कि democracy में हम decisions ले रहे हैं, ordinary citizen decisions ले रहे हैं, हमारे चीज़ है, कि भाया ये जित्ते भी shortcomings हैं, ये हर एक form of government में रहती हैं और वैसे ही democracy भी है, democracy कोई एक magical solution नहीं है, है ना, ऐसा नहीं है कि अपने कोई छड़ी गुमाई, कोई जादू की छड़ी है और वो गुमादी अपनने और सब ठीक हो जाए, ऐसा नहीं होता है democracy भी क्या है, एक form of government है, लेकिन इसकी खास बात क्या है कि ये आपको अपने rulers चुनने का अधिकार देती है, है ना, तो democracy में क्या है कि हम भले ही directly decision नहीं ले रहे हैं, indirectly ले रहे हैं, अपने representatives के तुरू ले रहे हैं, लेकिन हम खुद अपने decisions ले रहे हैं, अब वो गलत हों या सही हों, वो हमारी हमारी परिशानी है, लेकिन हम निर्नाई तो ले पा रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि हमें निर्नाई ही नहीं लेने दिया जा रहा है, तो democracy में क्या है, सबसे खास बात क्या है, कि ये क्या ensure करती है, people take their own decisions, ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमें मौका मिल रहा है अपने decisions, खुद लेने का, ठीक, लेकिन अब question यहाँ पर ये नहीं है, कि भाई, democracy अच्छी है कि बुरी है, question यहाँ पर ये है, कि democracy बाकी की form of government से अच्छी है कि नहीं है, तो क्या question है, is democracy better than other forms of government or not, ठीक है, तो हमें क्या समझना है अब कि democracy बाकी से बहतर है कि नहीं, definitely democracy बाकी की form of government से बहत बहतर है, अब कैसे है, उसके लिए हम पढ़ेंगे arguments for democracy, मतलब इसकी अच्छाईया क्या है, ठीक है, तो सबसे पहली अच्छाई क्या है, it is more accountable form of government, ज्यादा accountable government है, कैसे है भाई, ज्यादा accountable, answerable कैसे है, इसका example ले सकते हैं, कि चाइना में भी famine हुई, इंडिया में भी famine हुई, उसी समय, same time duration में, 1950s, 1960s में, लेकिन चाइना में बहुत सारे लोगों की death हुई, इंडिया में नहीं हुई, क्यों ऐसा था, difference कहां पर था, form of government में, चाइना में एक communist government थी उस समय, और इंडिया में एक democratic government थी, तो इसने respond किया, जब आप दे ही टे कर ही अपनी कि हाँ, हमें answer करना है, तो इन्होंने actions लिये, और इस तरीके से actions लिये, कि लोगों की death ना हो, उनको खाने को तो मिल जाए, चाइना में ऐसा नहीं हुआ, है ना, तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, कि democracy क्या होती है, democracy is more accountable form of government, ठीक, दूसरी चीज क्या, it improves the quality of decision making, डिले जरूर होते हैं, अभी हमने पुड़ा था, कि बहुत सारे लोगों से consult करना होता है, जिसके कारण क्या होते हैं, डिले होते हैं, लेकिन डिले हो जाने के बावजूद भी, क्या होता है, जब बहुत सारे लोगों का दिमाग एक साथ काम कर रहा है, बहुत सारे की quality improve हो जाती है ठीक तीसरी क्या है यह जो democracy है यह हमें एक method provide करती है किस चीज की हमारे जो differences और conflicts हैं इन से बचने की how to deal with these differences in conflicts यह differences in conflicts हर जगा होते हैं आप इन से बचनी सकते लेकिन इनको deal कैसे करना है कैसे differences और conflicts के साथ रहना हैं क्योंकि इन differences और conflicts को solve करने के दो तरीके हैं भाई एक तरीका क्या होता है violence कहीं पर कोई लड़ाई जगड़ा हुआ कुछ हुआ तो हम आपस में लड़ लेते हैं जो ग्रुप जादा करेगी करेगी है ना तो violence से क्या होगा और ज्यादा violence होगा है ना तो एक तरीका तो यह है कि जो majority में है वो अपनी dominance establish कर ले लेकिन दूसरा तरीका क्या है दूसरा तरीका यह है कि भाई आप आसानी आराम से बैठो बातचीत करो चर्चा करो और उस प्रॉब्लम का solution निकाल लो तो democracy यही तो कर रही है सब साथ में बैठते हैं चर्चा करते हैं और बातचीश से उसका समाधार निकालते हैं तो democracy ने क्या किया क्यों अच्छी है democracy because it gives us a method to deal with differences and conflicts ठीक फिर next यह तो हमने देखा कि government के government में क्या improvement हुआ लेकिन democracy का support में democracy के support में सबसे important argument जो हैं वो यह किस से citizens की life पर क्या change आता है सबसे important change dignity हमारे सम्मान हमारा सम्मान बढ़ता है इससे dignity बढ़ती है democracy enhances the dignity of citizens कैसे dignity बढ़ती है देखो political equality तो है हर एक के पास एक vote है और हर एक के vote की value equal है चाहे वो किसी भी religion का हो किसी भी caste का हो किसी भी area का हो किसी भी gender का हो इससे कोई फरक नहीं पड़ता सबके vote की value equal है और जब कोई भी कैंडिडेट्स जो election में खड़ा हो रहा है उसको सबके vote की requirement होती है इसलिए वो सबको respect करता है सबकी वास सुनता है respect बढ़ती है हमारी इससे है ना तो democracy में बहुत important क्या है इससे citizens की dignity बढ़ती है और एक और चीज किस से क्या होता है कि हम अपने जो decisions जो ले रहे हो सकता है हों लेकिन उसको सही कर सकते हैं मतलब यह हमें अपनी mistakes को सही करने का एक मौका देती है तो एक और इसके support में जो statement है वो क्या है it allows us to correct its own mistakes democracy में हम अपनी गलतियों को सुधार सकते हैं dictatorship जैसा नहीं है भाईया कि एक बार हमने जिसको चुन लिया अब वो हटी नहीं रहा अब वो कुछ भी करता रहे हम उसको हटा भी नहीं पा रहे ठीक है ना तो democracy में क्या है कि हम अपनी mistakes को सुधार सकते हैं ठीक तो यह है arguments for democracy और इसलिए हम कहते हैं कि democracy होनी चाहिए democratic form of government की हमें जरूरत है लेकिन अभी हमने democracy को कैसे देखा just as a form of government लेकिन क्या democracy सिर्फ एक form of government है क्या इस शब्द का उपयो किसी और चीज़ के लिए हम नहीं कर सकते क्या हमने अभी तो देखा कि हाँ democracy क्या एक form of government है इसमें हम यह देख रहे हैं कि हमें identify करने में help कर रही है कि कौन सी जो countries है वो clearly non-democratic है और कौन सी democratic है इससे हमें एक basic feature मिल गया ना जो हमने अभी democracies देखी वो कैसी देखी representative form of democracy ठीक अब यह जो representative form of democracy है हमें इसकी जरुरत क्यों होती है जरा इस पर चर्चा कर लेते हैं फिर हम यह समझेंगे कि democracy को और किन-किन तरीकों से शब्द का प्योग हम कर सकते हैं तो सबसे पहले यह समझ लेते हैं कि यह जो common form है representative democracy है जिसे हम कहते हैं indirect democracy in direct democracy में सब लोग rule नहीं कर रहे हैं एक majority rule कर रही है और majority में भी हम देख रहे है majority की तरफ से representative rule कर रहे हैं ठीक है ना तो यह जो representative democracy है या जो indirect democracy इसकी जरूरत क्यों पड़ी हम direct democracy follow क्यों नहीं कर सकते हैं का main current क्या है कि भाई बहुत सारे लोग हैं अब इतने सारे लोगों का एक साथ बैठ पाना physically impossible है है ना तो it is physically impossible for so many people to sit together अब modern democracies की बात कर रहे हैं जहां पर population बहुत बढ़ चुकी है जहां population कम हैं वहां कोई दिक्कत नहीं है वहां हम direct democracy follow कर सकते हैं उसका हम example देखेंगे ग्राम सभा के रूप में लेकिन इंडिया जितनी बड़ी country जो है इतनी बड़ी country में क्या national level पर इतने सारे लोग हैं इतनी सारी जनसंग क्या हमारी हो चुकी है क्या यह सब लोग एक साथ बैठ का decision ले सकते हैं इसलिए indirect democracy की जरत है मान लोग की कोई छोटी society है इतनी population नहीं है मान लोग के सारे लोग एक साथ बैठ सकते हैं लेकिन कई बार क्या होता है वहां लोगों के पास time नहीं है knowledge नहीं है और desire नहीं है है ना time time desire and skills है ना skills है knowledge है ना तो लोगों के पास हो सकता है कि time ना हो desire ना हो और knowledge ना हो decision making में participate करने का इसलिए लोग participate नहीं करते हैं और उस case में हमें चाहिए कि भाई उनकी तरफ से कोई और और कोई decision ले इसलिए हमें indirect democracy की जरूरत होती है ठीक है तो भाईया यह समझ में आ गया यहां से भी question frame हो सकता है why do we need indirect democracy है why do we need representative form of democracy ठीक अब यह जब हमें पता चल गया ना तो इससे हमें minimum understanding हो गई कि एक democracy के लिए हमको क्या चाहिए हमने features पढ़ लिए democracy के arguments for democracy पढ़ लिया arguments against democracy पढ़ लिया अब arguments for democracy से यह भी clear हो गया कि भी यह democracy is better than other forms of government यह question भी आता है तो उसमें आपको arguments for democracy लिखने है ठीक है अब हमको basic minimum feature मिल गए अब हम चलते हैं broader meaning की तरफ ठीक है क्योंकि अभी हमने इसको सिर्फ एक form of government की तरह देखा अब हमें इसके और broad meanings समझने हैं क्या क्या broad meaning इसके हो सकते हैं तो उसको समझने के लिए पहले हम कुछ examples यहां पर लेते हैं पहला example आपको दिया हुआ एक family का क्या कह रहे हैं we are a democratic family whenever a decision has to be taken we all sit down and arrive at a conclusion my opinion matters as much as my father's मेरा opinion उतना ही matter करता है जितना की मेरे पिता जी का तो यहां पर हमको यह समझ में आ रहा है भया कि यहां पर हमने decision making की बात की है यहां democracy का use किया गया है लेकिन यहां कोई form of government नहीं है यहां family है एक और example लेते हैं I don't like teachers who do not allow student to speak and ask question in the class I would like to have teachers with a democratic temperament यहां पर भी देखो भई teacher की बात चल रही है class में question पूछने दे रहे हैं कि नहीं पूछने दे रहे हैं उसकी बात चल रही है और क्या कह रहे हैं democratic temperament यहां भी हमने कोई form of government नहीं देखा एक और example ले लेते हैं one leader and his family members decide everything in this party how can they talk of democracy अब यहां पर हमने party की बात करी एक organization है family है class है और एक political party है यह सब क्या है organizations हैं यह कोई governments नहीं है लेकिन इन टीनों में हम देख रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से decision making की बात हो रही है तो एक broad meaning क्या मिल गया it is a method of decision making ठीक है एक broad meaning हम को मिल गया अब इनी सब में हम यह देख रहे हैं कि जब decision लेते हैं तो क्या करते हैं किस से consult करते हैं और किस की consent चाहिए दो चीज़ें consult and consent consult कर रहे हैं मतलब बातचीत कर रहे हैं consult consent चाहिए मतलब कि हमें उसकी सेह Congo चाहिए तो जिन लोगों को वो decision लेना जिन लोगों के उपर just decision का impact होना है उन सभी को decision making में शामिल किया जाना चाहिए, तो democracy में क्या होता है, democratic decisions किस चीज, क्या चीज़ involve करते हैं, consultation with and consent of all those who are affected by that decision, ठीक है, जिन पर भी उस decision का impact होना है, उन सब से consult किया जाना चाहिए और उन सब की consent लिजानी चाहिए, ये democracy का principle है, इसलिए हमने क्या है, ये क्या है method of taking decisions, ठीक? और इसमें ये भी रहता है, हमने जैसे family में example देखा, कि भाई पिता जी का और बेटे का जो opinion है उसके weightage same है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो powerful है, सिर्फ उसी की बास सुनी जाए, जो powerful नहीं है, उसके भी बास सुनी जानी चाहिए, तो अब हमने ये क्या कि है, ये सारे principles बता दिये न, जो follow किये जाने चाहिए, तो ये actually में क्या हो गया, democracy जो word है, वो क्या है, एक principle भी है जो कि life के किसी भी sphere में implement किया जा सकता है, और कई बार हम use करते हैं, democracy word को as ideal standard ideal बना देते हैं जैसे कि यहाँ पर दो example लेते हैं हम इन दोनों example के basis पर यदि हम किसी country को judge करेंगे तो हमें लगेगा कि यार दुनिया में कोई भी country democracy है ही नहीं, जैसे कि सबसे पहला, true democracy will come to this country only when no one goes hungry to bed true democracy कब आएगी जब कोई भूका नहीं सोएगा, यदि ऐसे देखें, तो तो फिर दुनिया में कोई country ऐसी नहीं है जो democracy हो, कोई ना कोई तो भूका सोता है एक और example लेते हैं in a democracy, every citizen must be able to play equal role in decision making, for this, you don't need just equal right to vote, जैसे अभी हमने कहा, इंडिया में सब के पास right to vote तो है लेकिन सिर्फ equal right to vote से हम ये नहीं कह सकते कि equal role है decision making में equal role in decision making में है इसके लाबा और क्या चाहिए, right to vote के लाबा, every citizen needs to have equal information basic education equal resources and lot of commitment ये सारी चीज़े होंगी तो हम कह रहे हैं कि decision making में equal participation है अब हमें पता ही नहीं है कि किस चीज़ पर decision ले रहे हैं फिर भी हाँ और ना बोल दिया तो इसको तो हम नहीं कह सकते कि equal role है decision making में तो भई information होनी चाहिए basic education होनी चाहिए याने skills होने चाहिए decision लेने के लिए ठीक है और इसके लाबा commitment बहुट जरूरी है भाई हमारे अंदर commitment नहीं है तो हम decision नहीं ले सकते है ना तो ये सारे basis पर हमको समझ में आ रहा है भाई कि democracy क्या है एक principle भी है एक ideal भी है जिसको हम achieve करने की कोशिश करते हैं ठीक है तो अब हम क्या कर सकते हैं distinguish कर सकते हैं एक minimum democracy में और एक good democracy में ठीक अब हमें ये समझ में आ रहा है भाई democracy में decision लेने के कई सारे तरीके हो सकते हैं लेकिन वो democracy कब तक कहलाएगी जब तक एक principle जो है न फॉलो किया जाए consultation on equal basis जब तक ये consultation equal basis पर हो रहा है तब तक हम ये कह सकते हैं कि वो democracy है अब कई तरीकों से decision ले सकते हैं है ना अब जैसे कि हमने अभी representatives की बात करी थी लेकिन हम direct democracy भी follow कर सकते हैं जैसे कि हमारे यह ग्राम सभा होती है small communities में ग्राम सभा में क्या होता है एक गाओं के सभी adult members उस ग्राम सभा के member होते हैं ये सब एक साथ बैठते हैं उस पर decision लेते हैं ठीक है और उसको फिर ग्राम पंचायत को follow करना होता है हलाकि ये उतना successful अभी नहीं है इंडिया में जितना होना चाहिए बट इस पर काम किया जा रहा है तो यहां से एक चीज बहुत क्लियर हो जाती है हमको कि democracy में सिर्फ ये जरूरी नहीं है कि हम अपने leader select कर दें हम क्या कर रहे हैं हम decision making में participate कर रहे हैं कि नहीं ये भी बहुत जरूरी होता है ना तो what we do as citizens can make a difference to make our country more or less democratic ठीक है clear है ये चीज और एक और statement हमें याद रखना है कि country का fate किस चीज पर dependent है country का fate depend है कि हम क्या कर रहे है rulers अकेला नहीं हमने जिनकों चुना सरफ वो नहीं हम क्या कर रहे हैं as citizens ये बहुत जरूरी है इसके basis पर ये decide होगा कि वो country और democratic होगी ज्यादा democracy होगी वहाँ पर कि less democratic होगी ठीक तो यहाँ पर ये हमारा chapter complete होता है ये वीडियो आपको कैसा लगा हमारे comment section में हमें जरूर बताएं और इन सारे courses के लिए हमारे channel से जुड़े रहिए हमारे channel को like कीजिए subscribe कीजिए और जादा से जादा लोगों के साथ इसको share कीजिए thank you very much कीजिए